गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट हमारा जो चैप्टर सेवन है वो चल रहा है, अभी रनिंग में है। मैंने आपको हाफ चैप्टर ये रीड करवा दिया था, हाफ अपना बाकी है कि डॉक्टर डूलिटिल होता है, उसके पास कितने सारे पेट एनिमल्स होता है, उसका घर जो होता है उसका हाउस बहुत स्मॉल होता है, छोटा होता है, बट वो बहुत सारे एनिमल्स को अपने घर में कैप्ट करता है, मतलब रखता है। कहीं किसी को पेंट्री रसोई भंडार में रखता है, किसी को सैलर में, किसी को बीरो ड्रावर में रखता है, किसी को हैजो मतलब जो हैजो वगैरह होता है, इसके प्या जैसे माइस वगैरह होते हैं, किसी को पियानो में रखता है, किसी को गार्डन में रखता है। तो ऐसे बहुत सारे एनिमल्स होते हैं जिनको वो अपने घर में अलग अलग जगह पे रखता है। और उसके घर में एक बार क्या होता है, एक लेडी जिसको रोमांटिज्म था, गठिया रोग था, वो उसको दिखाने आती है, लेकिन हैजो जो सोफे पे बैठा सोया हुआ था उसके ऊपर वो बैठ जाती है और डर के मारे वो वापस चले जाती है। इस पिक्चर में देखो शो कर रहा है कि लेडी उसको दिखाने आती है, हैजोग, हैजोग मीन्स होता है कांटों वाला चूहा, उसके सोफे पे सो रहा था, ये उसके ऊपर बैठ जाती है, लेकिन बैठती है और डर जाती है, और डर के मारे वो वहाँ से चले जाती है और इसके बाद उसको कभी भी दिखाने नहीं आती है। तो फिर आगे क्या होता है वो हम रीड करेंगे। Then his sister Sarah Dolittle come to him and said, फिर उसकी सिस्टर आती है सारा डूलिटिल और उसको कहती है, John how can you accept sick people to come and see you when you keep all these animals in the house. John how can you accept, तुम कैसे आशा करते हो सिक पीपल जो बीमार लोग हैं, कम टू सी तुम्हारे पास दिखाने आएंगे, when you keep all these animals in the house. Sarah Dolittle जब वो लेडी चले जाती है जिसको रोमांटिज्म रहता है, तो सारा डूलिटिल जॉन डूलिटिल के पास आती है, डॉक्टर डूलिटिल के पास कहती है कि तुम कैसे आशा करते हो कि बीमार लोग तुम्हारे पास आएंगे, तुम्हारे घर में तो इतने इतने सारे एनिमल्स हैं, ये एनिमल्स को देख के तुम्हारे पास कौन आएगा दिखाने के लिए। It's a fine doctor who would have this his parlour full of hedgehog and mice. एक अच्छा डॉक्टर जो जिसने अपने पार्लर को हैजॉग, हैजॉग मतलब कांटे वाले चूहे और कांटों वाला कांटे वाले चूहे और माइस चूहियाओं से भर रखा हो। पार्लर मीन्स होता है बैठक या सेवा या कोई चीज़, विशेष चीज़ प्रदान करने की जगह। हम ये लोग ये नहीं कह सकते पार्लर मतलब ब्यूटी पार्लर ही होता है, ब्यूटी पार्लर नहीं, पार्लर मीन्स होता है बैठक, सेवा या सामान विशेष प्रदान करने की दुकान। मतलब एक दुकान जहाँ पे हम लोग बैठक, हम अपनी बैठक होती है या हम कोई विशेष सुविधा लोगों को उपलब्ध करवाते हैं। तो वो कहती है एक अच्छे डॉक्टर ये ऐसा थोड़ा होता है कि जो अपने जो अपने बैठक को या अपनी शॉप को या हैजॉग और माइस से भर के रखेगा।
That's the fourth person these animal have driven away. ये चौथा व्यक्ति था जिसे इन एनिमल्स ने भगा दिया है। इस Squirrel Jenkins and the parson say they would not come near your house again. Jenkins और जो पार्सन है उन्होंने कहा कि वो तुम्हारे घर के पास दोबारा नहीं आएँगे। No matter how sick they are, चाहे वो कितने भी बीमार हो जाए लेकिन वो तुम्हारे घर पे दिखाने नहीं आएँगे। We are getting poorer every day, हम लोग हर रोज़ गरीब होते जा रहे हैं। If you go on like this, यदि इसी तरह चलता रहा, none of the best people will have you for a doctor, तो कोई भी अच्छा लोग तुम्हारे पास डॉक्टर के लिए मतलब तुम्हें दिखाने के लिए कोई भी नहीं आएगा। But I like the animal better than the best people said the doctor. Doctor कहता है मुझे एनिमल्स अच्छे लोगों से ज़्यादा मैं एनिमल्स को पसंद करता हूँ। You are ridiculous, तुम मूर्ख हो, सैड his sister, उसकी सिस्टर बोलती है, and walk out of the room, और रूम से चले जाते। उसकी सिस्टर उसको बहुत समझाती है लेकिन वो समझता नहीं और कहता है कि मुझे तो जो एनिमल्स है वो लोगों से ज़्यादा पसंद है। और उसकी सिस्टर जो होती है कि तुम तो स्टूपिड हो, रिडिकल्स मतलब होता है स्टूपिड, तुम मूर्ख हो, ये कह के वो रूम से बाहर चले जाती है। So as the time went on, जैसे जैसे समय बीता गया, the doctor got more and more animals, doctor के पास बहुत सारे एनिमल्स हो गए। And the people who come to see him got less and less. जो डॉक्टर था उसके पास एनिमल्स तो ज़्यादा होते गए लेकिन जो डॉक जो लोग थे उसको दिखाने जो आते थे वो धीरे धीरे लेस होते गए, लेस मतलब कम होते गए। Till at last he had no one left. अब ये समय आ गया था कि उसके पास कोई भी नहीं आता था दिखाने के लिए, except the cats meat man, सिर्फ एक आदमी कैट्स मीट मैन जो था सिर्फ वही उसके पास दिखाने आता था और बाकी कोई भी उसके पास दिखाने नहीं आते थे। Who didn't who didn't mind any kind of animal, उसको किसी भी प्रकार के एनिमल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। But the cats meat man was not very rich, लेकिन जो कैट्स मीट जो मैन था वो बहुत अमीर नहीं था। And he only got sick once a year, और वो साल में सिर्फ एक ही बार बीमार होता था, एट क्रिसमस टाइम, सिर्फ क्रिसमस टाइम पे। When he use to give the doctor six pence for a bottle of medicine, और when he use to give, और जब भी वो उसको दिखाने आता तो वो एक मेडिसिन की जो बॉटल थी, मतलब दवाई की जो बॉटल थी, उसके लिए सिक्स पेंस ही उसको देता था। सिक्स पेंस मतलब ये जैसे हम लोगों के यहाँ पैसे चलते हैं, वहाँ अलग अलग कंट्री में अलग अलग मनी करेंसी को अलग अलग बोला जाता है। तो सिक्स पेंस वेस्ट कंट्री जो थी उसकी करेंसी है। Six pence a year was not enough to live on, मतलब जो सिक्स पेंस थे वो साल भर के लिए, मतलब एक साल के लिए पर्याप्त नहीं थी रहने के लिए। इवन इन those day, और उन दिनों लॉन्ग अगो, बहुत लंबे समय, and if the doctor had not had some money save up in money box, और लंबे समय पहले क्या किया था डॉक्टर ने अपनी कुछ मनी को मनी बॉक्स में सेव कर रखा था। No one no one know what would have happen no one know कोई नहीं जानता था what would have happen कि क्या घटित होगा। तो मतलब क्या करता क्या था डॉक्टर ने थोड़ी सी मनी को अपने मनी बॉक्स में सेव कर रखा था, उसको पता नहीं था कि आगे क्या हो, क्या नहीं। And he kept on getting still more pets अभी भी उसने बहुत सारे एनिमल्स पेट जो एनिमल्स थे उनको रख रखा था। And of of course it cost lot of feed बहुत सारे एनिमल होंगे तो बहुत सारे एनिमल्स को फ़ीड भी करवाना पड़े, पड़ेगा। लॉट ऑफ़ फ़ीड मतलब बहुत सारा खिलाना भी पड़ेगा। जितने ज़्यादा एनिमल होंगे उतने ही ज़्यादा एनिमल्स को खिलाना तो पड़ेगा ही। And he kept on getting still more pets and of course it cost a lot of feed them and the money he had saved up become less and less जितने ज़्यादा एनिमल्स होंगे उतने सारे एनिमल्स को खिलाना पड़ेगा। और एनिमल्स को खिलाएँगे तो मनी तो लेस होगी। तो जितने एनिमल्स उतने बहुत सारे एनिमल्स उसने रख रखे थे और बहुत सारे एनिमल्स को उसको फ़ीड करवाना पड़ता था, खिलाना पड़ता था। तो उसने जो मनी सेव कर रखी थी वो भी धीरे धीरे क्या हो गई? बचा के जो मनी उसने रख रखी थी वो भी धीरे धीरे कम होती चली गई। Then he sold his piano फिर उसने अपना पियानो जो था वो सोल्ड कर दिया। And let's let the mice live in bureau drawer जो माइस पियानो में रहती थी, अब वो कहाँ रहने लगी? ब्यूरो ड्रावर में। जो ड्रॉर थी ड्रेसिंग टेबल वगैरह की जो ड्रॉर रहती है, उसमें रहने लग गई थी। But the money he got for that too began to go लेकिन फिर भी उसने जो मनी पियानो को बेच के मिली थी, वो भी क्या होने लग गई? खर्च होने लगे। So he had sold his sold the brown suit इसलिए उसने क्या किया? अपना जो ब्राउन सूट वो भी सोल्ड कर दिया, बेच दिया। ही वॉर ऑन संडे जो वो संडेज पे पहनता था and went on become poor and poor और धीरे धीरे वो और गरीब से गरीब होता चला। उसने अपना पियानो बेच दिया, जो मनी रखी थी, वो उसकी सारी सेव जो कर रखी थी मनी, वो सारी ख़त्म हो गई। उसने अपना पियानो बेच दिया। पियानो के बाद उसका जो ब्राउन सूट था, वो ओनली जो संडे हमेशा संडे को पहनता था, वो उसने बेच दिया। लेकिन फिर भी इनको बेचने से भी जो मनी मिली वो भी खर्च होती गई एनिमल्स को फ़ीड करवाने में और वो गरीब से गरीब होता गया क्योंकि कोई भी जो लोग थे बीमार लोग वो उसके पास नहीं आते थे क्योंकि वो एनिमल्स ज़्यादा रखता था। एंड now और अब when he walk down the street in his high hat जब वो गली से अपनी हाई हीट पहन के जाता people would say to one another लोग एक दूसरे से बातें करते there goes John Dolittle देखो वो जॉन Dolittle जा रहा है M D there was a time एक टाइम था when he was the best known Known doctor in the West Country जो वेस्ट कंट्री में सबसे अच्छे डॉक्टर के नाम से जाना जाता था। Look at him now अब उसको देखो। He has not any money अब उसके पास कोई भी मनी नहीं है। And his stockings are full of hole और जो उसके स्कॉटिंग है स्कॉटिंग मतलब जो सॉक्स नी तक होते हैं ना, इतने लंबे लंबे जो लॉन्ग वाले जो सॉक्स होते हैं, इसको स्कॉटिंग बोलते हैं फुल ऑफ़ होल्स वो छेद से भरे मतलब उसके सारे सॉक्स में होल हो गए थे, छेद हो गए थे। तो लोग जब वो गलियों से निकलता अपनी हाई हैट हाई हैट मतलब ऊँची हैट पहन के तो लोग आपस में एक दूसरे से बातें करते, देखो देयर गोज जॉन डूलिटिल देखो वो जॉन डूलिटिल जा रहा है M D there was a time एक टाइम था when he was the best known doctor in the West Country जो वेस्ट कंट्री में सबसे अच्छे डॉक्टर के नाम से जाना जाता था। Look at him now अब उसको देखो। He has not any money अब उसके पास कोई पैसा नहीं है। And his stockings are full of holes और उसके जो स्कॉटिंग्स हैं, जो सॉक्स हैं, जो जुराब है, वो पूरे हॉल से मतलब छेद से भरे हुए हैं। बट लेकिन the dog and the cats and the children still run up लेकिन क्या था? डॉग कैट्स और जो बच्चे थे, अभी भी उसके पीछे दौड़ते थे and follow him through the town और गली में से उसके पीछे। टाउन मतलब उसके टाउन में से उसके पीछे दौड़ते रहते थे। The same as they had one done when he was rich जैसे ही, उसी तरह बच्चे, अभी भी बच्चे जो थे, जो कैट थे, वो डॉग थे, अभी भी उसके पीछे वैसे ही दौड़ते थे गलियों में, टाउन में, जैसे वो अमीर आदमी था। जब वो अमीर आदमी था, उसी तरह बच्चे, जो एनिमल्स जो कैट जो डॉग थे, वो उसके पीछे दौड़ते थे। उसी तरह जब वो गरीब हो जाता है, तब भी सारे जो बच्चे जो होते हैं, जो कैट डॉग होते हैं, वो उसके पीछे वैसे ही दौड़ते हैं। उन बच्चों को, उन एनिमल्स को कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये चैप्टर हमने रीड किया है कि किस तरह डॉक्टर डूलिटिल ने देखो कितने सारे एनिमल्स को अपने यहाँ रख रखा है। और धीरे धीरे जब एनिमल्स ज़्यादा हो जाते हैं तो लोग जो डॉक्टर के पास मिलने आते हैं, वो धीरे धीरे कम हो जाते हैं और वो गरीब से गरीब होता जाता है, पुअर से पुअर होता जाता है। लेकिन फिर भी लोग आना बंद कर देते हैं उसके घर में उसको दिखाने। बट जो डॉग्स, जो कैट्स, जो चिल्ड्रन होते हैं, वो जैसा वो अमीर होता है उसी तरह जब वो अमीर होता है तब उसको फॉलो करते थे, उसी तरह जब वो गरीब होता है तब भी उसको वैसे ही फॉलो करते हैं। उनको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये चैप्टर हमने रीड कर लिया है। अब नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसके हार्डवर्ड्स करवाऊँगी, सॉरी टिक द राइट करवाऊँगी। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके टिक द राइट करेंगे। अभी तो मैंने आपको ये करवा दिया, चैप्टर रीड करवा दिया। आपको इस चैप्टर को रीड करना है। नेक्स्ट क्लास जब होगी तब मैं आपको टिक द राइट करवाऊंगी। Thank you.